हेलो फ्रेंड्स, यदि आपके मेंसेस में आपको बहुत ज़्यादा पेन होता है और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो आपने सही वीडियो ओपन किया है। Myself doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician. आज आपको मेंसेस के टाइम पर होने वाले पेन के बारे में बताने जा रही हूँ कि पेन आखिर क्यों होता है, क्या कारण होते हैं और उसका क्या इलाज हो सकता है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आखिर मेंसेस के टाइम पे पेन होता क्यों है। जब भी आपके पीरियड शुरू होते हैं तो जो पीरियड आने का जो बेसिक कारण है, तो अंदर का जो एंडोमेट्रियम लेयर होता है, जो यूट्रस के अंदर की लाइनिंग होती है, वो पूरी की पूरी चेंज हार्मोन चेंजेस के कारण शेड ऑफ होती है और जैसे वो शेड ऑफ होती है तो उसके साथ ही खून की नलियाँ भी खुल जाती हैं, जहाँ से कि थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग होती है। किसी किसी को हैवी ब्लीडिंग होती है, किसी को बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग हो सकती है, किसी को स्कैंटी ब्लीडिंग होती है। वो जब ब्लड और एंडोमेट्रियम की लेयर यानी कि जो टिश्यू बाहर निकलता है तो वो सारा का सारा मेंसेस क्रिएट करता है, यानी कि मेंस्ट्रुअल ब्लड फ्लो बनाता है और उसी को बाहर निकालने के लिए यूट्रस के अंदर क्रैम्प्स आते हैं, यानी कि यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट करता है, उसे बाहर निकालने की कोशिश करता है। अब यदि किसी किसी को काफ़ी ज़्यादा पेन होते हैं तो अंदर ब्लड के क्लॉट्स बन जाते हैं, क्योंकि एक साथ सारा ब्लड बाहर नहीं निकल पाता और ऐसी स्थिति में जब बड़े क्लॉट्स बन जाते हैं तो जब उनको स्क्वीज़ आउट होकर यूट्रस उनको स्क्वीज़ आउट करता है बाहर, तो काफ़ी मात्रा में पेन होता है। तो this is the basic science और theory behind the menses and menstrual pain. अब ये सोचना है कि आखिर कितना पेन नॉर्मल है और कितना पेन हमें सहन करना चाहिए और कब हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। इससे पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि पेन जो हो रहा है उसका जो कारण मैंने अभी आपको समझाया है कि यूट्रस ब्लड को और क्लॉट्स को बाहर एक्सपेल आउट करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करता है, यानी कि सिकुड़ता है और बाहर निकलता है, उसी वजह से पेन होता है। और इसी समय ईस्ट्रोजन और जो प्रोजेस्टेरोन के चेंजेस के कारण महीना शुरू होता है, उसके साथ ही साथ बॉडी के अंदर प्रोस्टाग्लैंडिन नाम के हार्मोन्स भी बनते हैं, जो कि एक बेसिक रीजन है, जो केमिकल है जिसके कारण पेन होता है, यानी कि एक तरीके की केमिकल रिएक्शन होती है जो कि हमें दर्द का अनुभव देती है। अब बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिसके कारण हमें पेन होता है। जो सबसे पहला कॉमन कारण है वो है फिजियोलॉजिकल, यानी कि जो जो स्टोरी मैंने अभी आपको बताई है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन थ्योरी, उसी के कारण जनरली पेन होता है। लेकिन किसी किसी को ये काफ़ी मात्रा में होता है, यानी कि पेन काफ़ी ज़्यादा होता है जो कि असहनीय हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में हमें सोचना चाहिए कि हो सकता है कि इसके पीछे कोई और कारण भी हो जिसकी वजह से पेन हो रहा है। तो जो सबसे कॉमन कारण है जो आजकल पाया जाता है वो एंडोमेट्रियोसिस है। एंडोमेट्रियोसिस दस में से एक महिला के अंदर पाया जाता है और उसके अंदर जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स और अदर जो केमिकल्स हैं उनके बनने की जो मात्रा है काफ़ी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से पेन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है, जिसको कई बार ये असहनीय दर्द हो जाता है। और इसमें एंडोमेट्रियोसिस के अंदर जो ब्लड के क्लॉट्स हैं वो बच्चेदानी और बच्चेदानी के आसपास के एरियाज़ में जमा हो जाते हैं, जहाँ पे आते हैं चिपक जाती है, ओवरीज के अंदर खून की या चॉकलेट की गांठें बन जाती हैं, जिनको चॉकलेट सिस्ट बोला जाता है, और यूट्रस के अंदर की लाइनिंग के अंदर भी जमा हो जाता है, जिसको कि एडिनोमायोसिस कहा जाता है। तो इस तरीके से एंडोमेट्रियोसिस के कई सारे टाइप्स होते हैं जो कि सारे के सारे पेनफुल होते हैं। यानी कि डिसमेनोरिया, यानी कि महीने के टाइम पे जो पेन होता है उसका वर्ड है डिसमेनोरिया, और उसका एक कॉमन कारण है एंडोमेट्रियोसिस। दूसरा जो कॉमन कारण है वो है फाइब्रॉइड्स, यानी कि बच्चेदानी के अंदर यदि किसी प्रकार की गांठ है तो वो भी डिसमेनोरिया का यानी कि मेंस्ट्रुअल पेन का कारण बनती है। और जब ये फाइब्रॉइड यूट्रस के अंदर की तरफ यानी कैविटी के अंदर होता है तब ये पेन बढ़ जाता है, क्योंकि उस टाइम पे भी एक फॉरेन बॉडी यानी कि कुछ ऐसे स्ट्रक्चर जो नॉर्मल नहीं है यूट्रस की कैविटी के अंदर है और यूट्रस अगेन उसको एक्सपेल आउट करने की कोशिश करता है, इसलिए उसमें पेन ज़्यादा होता है और उसमें अंदर की तरफ होने के कारण वो ब्लीडिंग भी बहुत ज़्यादा करता है। तीसरा कॉमन कारण एंडोमेट्रियोसिस का ही एक टाइप जो कि मैंने अभी बताया एडिनोमायोसिस, तो एडिनोमायोसिस भी काफ़ी कॉमन कारण है जो कि पेन होता है जिसके कारण। चौथा यूट्राइन पॉलिप हो सकता है, एंडोमेट्रियम के अंदर ही फाइब्रॉइड जैसी एक और स्ट्रक्चर होती है जिससे कि उसका मांस को बढ़ जाना बोलते हैं, तो यूट्राइन पॉलिप, एंडोमेट्रियल पॉलिप भी एक कॉमन कारण होता है। इसके अलावा ओवेरियन सिस्ट होने के कारण भी कई बार डिसमेनोरिया होता है, क्योंकि हार्मोनल चेंजेस होते हैं और ब्लड फ्लो में चेंजेस आते हैं। इसके साथ ही साथ यूट्रस के अंदर इन्फेक्शन हो जाना यानी कि पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ पीआईडी भी एक बहुत कॉमन कारण है और बहुत कॉमनली देखा जाता है, जिसकी वजह से महीने के दौरान भी पेन होता है और महीने के बाद में और पहले भी पेन होता है, और उसमें कई बार गंदा पानी भी जा रहा होता है यानी वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम भी होती है, जिसको कि पीआईडी यानी कि पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ कहा जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको तब पता चलेंगी जब आप अपने आप पे फोकस करेंगे, आपको लग रहा है कि आपको जो पेन हो रहा है वो सहनीय नहीं है, उसके लिए आपको दवाइयाँ लेनी पड़ रही है और रेगुलर लेनी पड़ रही है। तो ऐसी यदि कोई स्थिति है तो आप एक बार डॉक्टर के पास जाकर सोनोग्राफी ज़रूर करवा लीजिए। जब आप सोनोग्राफी करवाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा कि यूट्रस के अंदर या ओवरीज के अंदर कहीं किसी प्रकार की कोई बीमारी तो नहीं है जिसकी वजह से ये सारी समस्या क्रिएट हो रही है। यानी कि यदि आपकी यूट्रस और ओवरीज में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो वो फिजियोलॉजिकल यानी कि नॉर्मल पेन माना जाता है। और यदि उसके अंदर किसी प्रकार की समस्या दिखती है, जैसे कि फाइब्रॉइड हो सकता है, पॉलिप हो सकता है, एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है, एडिनोमायोसिस हो सकता है, ओवेरियन सिस्ट हो सकती है या पीआईडी हो सकता है, तो ये सारी चीज़ें हमें पता चल जाती है सोनोग्राफी के द्वारा और फिजिकल एग्जामिनेशन के द्वारा, जिससे कि हम आपको क्लियर डायग्नोसिस दे पाते हैं कि आपके पेन का यह कारण है। अब यदि हमें कोई कारण नहीं मिलता, सोनोग्राफी भी नॉर्मल आती है, इन्फेक्शन भी नहीं है, तो ऐसी स्थिति में कई बार एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है, क्योंकि एंडोमेट्रियोसिस शुरुआती अवस्था में सोनोग्राफी में भी नहीं पता चलता है। जब उसके द्वारा कोई गांठ बनती है, यानी कि कोई क्लॉट्स की सिस्ट बन जाती है जिसे चॉकलेट सिस्ट कहा जाता है, या फिर इंटेस्टाइन वगैरह आपस में चिपक कर और कोई गांठ का निर्माण करती है, तो एंडोमेट्रियोसिस का सोनोग्राफी के द्वारा डायग्नोसिस बनता है। इससे पहले यानी स्टेज वन और स्टेज टू में कई बार एंडोमेट्रियोसिस का डायग्नोसिस सोनोग्राफी से नहीं बनता है, तो ऐसी स्थिति में हम एंडोमेट्रियोसिस मानकर उसका टेंटेटिव ट्रीटमेंट भी देते हैं। और बहुत रेयर केसेस में ट्यूबरक्लोसिस भी एक ऐसा इन्फेक्शन है जिसकी वजह से गांठें बन जाती हैं और बच्चेदानी के अंदर इन्फेक्शन क्रिएट होता है, वो भी एक मेंसेस के टाइम पर पेन होने का कारण होता है। लेकिन ट्यूबरक्लोसिस में धीरे धीरे महीने आना बंद हो जाता है, इसलिए वो एक कॉमन कारण नहीं है। अब यदि आपको रेगुलरली हर महीने दर्द होता है और आपको गोलियां खानी पड़ रही है तो ये एक सिवियर लेवल का पेन हो सकता है, लेकिन किसी किसी लेडीज़ को गोलियों से भी आराम नहीं पड़ता है और उस टाइम इंजेक्शन्स भी लेने पड़ते हैं। तो यदि आपको बार बार कोई मेडिसिन लेनी पड़ रही है तो ऐसी स्थिति को अवॉइड ना करें और डॉक्टर से ज़रूर संपर्क कीजिए, क्योंकि हर चीज़ नॉर्मल नहीं हो सकती है। और जब आप सोनोग्राफी करवाकर डॉक्टर चेकअप करवा लेती हैं तो ये एश्योरेंस हो जाए कि हाँ मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, then only you can proceed further. और फिर भी डॉक्टर आपको कुछ ना कुछ मेडिसिन ऐसी प्रिस्क्राइब करते हैं जिससे कि आपको इस दर्द से और दर्द भरी ज़िंदगी से मुक्ति मिल सकती है। इसलिए डॉक्टर के पास जाने से ना हिचकिचाएं और अपनी समस्या को खुलकर डॉक्टर के पास रखिए ताकि आपकी समस्या का समाधान हो सके। यदि आपका इससे रिलेटेड कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं, हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।